केनोपनिषद में एक बहुत सुंदर कथा आती है जिसमें कि एक बार देवताओं और असुरों में संग्राम हुआ और देवता जीत गए। जीतने के बाद सब कोई आपस में गर्व से कहना शुरू किए, हमारे कारण जीत हुई, हमारे कारण जीत हुई। तो जो शुद्ध चैतन्य ब्रह्म, जिनके कारण सब कुछ चल रहा है संसार में, इन्होंने सोचा कि इन देवताओं को एक शिक्षा देनी चाहिए। सब रूपक है, कहानियां हैं, इसको आक्षरिक रूप में नहीं लिया जाए। हठात देखते हैं सामने एक विचित्र सा कोई जीव जंतु है, तो सब जानना चाहते हैं क्या है। अग्नि देवता गए, वायु देवता गए और अंत में इंद्र। तो उसके सामने से यक्ष गायब हो गए। यक्ष माने जिसको जाना नहीं जा सके, उस अर्थ में है। तो कहते हैं उस समय आकाश में उमा हेमवती, हिमवान की कन्या उमा, यही पार्वती, इनका उदय हुआ और जिन्होंने इंद्र को शिक्षा दी, यह जो यक्ष था यह ब्रह्म था। यानी ईश्वर की शक्ति से ही तुम शक्तिमान हो, तुम्हारी अपनी कोई शक्ति नहीं है। तुम्हारी अपनी क्या क्षम, क्या क्षमता, किसी की भी क्या क्षमता होगी। हम लोग गर्व से भरे रहते हैं, मैं डॉक्टर हूं, इंजीनियर हूं, आईएएस हूं, आईपीएस हूं, मंत्री हूं, प्रधानमंत्री हूं, मुख्यमंत्री हूं। अरे यार, ईश्वर की शक्ति तुम्हारे अंदर काम कर रही है और कुछ नहीं। मैंपन अगर तुम्हारा बढ़ गया, शक्ति चली जाएगी। आप विगत 20-30 साल के भारत के इतिहास को लीजिए और देखिए, मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री जो भी रहे हों, जैसे ही मैंपन इनमें आता है, मैं कर रहा हूं, मैं कर रही हूं, और उसके माध्यम से अधिकार, सत्ता का दुरुपयोग, वह शक्ति चली जाती है। और उसके बाद आप कुछ भी कर लें, नाक रगड़ लें, आंसू बहा लें, शक्ति फिर से नहीं आएगी। तपस्या अगर करें फिर से हो सकता है कि आ जाए।